Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, आज हम कर रहे हैं आपका चैप्टर नंबर 9 Class 10 का, और इसका जो सेकंड पार्ट है वो हम करेंगे। 39 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, 40 नंबर क्वेश्चन से हमें स्टार्ट करना है। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं और इसी पार्ट में आपका ये जो चैप्टर है समाप्त हो जाएगा। उसके बाद जो 4 चैप्टर हैं वो और बाकी रहेंगे और बहुत जल्दी हम इनको भी खत्म कर लेंगे बिना टेंशन की। बस आप याद करने पे ध्यान दीजिए। चलिए स्टार्ट करिए। किस प्रकार की फसलों का उत्पादन भूमि उर्वरकता बढ़ाने के लिए बोया जाता है? जो किस प्रकार की जो फसल होती है सामान्य तौर पर जो पैदा की जाती है वो उर्वरकता बढ़ाने के लिए मुख्य तौर पर बोया भी जाता है और उनसे पैदावार तो ली ही जाती है। तो कौन सी वो फसल है? जो आपकी दलहनी फसलें हैं, जो हैं दलहनी जो फसलें हैं उनको भूमि उर्वरकता बढ़ाने के लिए भी बोया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। कौन सी दलहन की फसलें राजस्थान में रबी की फसल हैं? कौन सी दलहन की फसलें राजस्थान में रबी की फसल हैं, यानी रबी के मौसम में कौन सी फसलें बोई जाती हैं दलहन की? तो मटर, चना और मसूर की जो फसलें हैं वो सामान्य तौर पे रबी के मौसम में बोई जाती हैं और ये तीनों क्या हैं? दलहन की फसलें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी दलहन की फसलें राजस्थान में खरीफ की फसल हैं? रबी की फसल आपने देखी, दलहन में जो खरीफ की फसल है वो कौन सी हैं? तो वो आपकी मूंग, मोठ, उड़द और अरहर। मूंग, मोठ, उड़द और अरहर ये क्या हैं? ये खरीफ की फसलें हैं और दलहन हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में दलहन की फसलों में चने की दाल कितना हिस्सा है? भारत में जो दलहन की फसलें हैं उसमें चने की दाल का कितना हिस्सा होता है? तो ये आपका 1/3 हिस्सा, जो टोटल भारत में जो टोटल दलहनी फसलें होती हैं उसका 1/3 हिस्सा चने की दाल होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में उत्तरी भारत में किन राज्यों में दलहन की फसलों का उत्पादन किया जाता है? उत्तरी भारत में किन राज्यों में दलहन की फसलों का उत्पादन किया जाता है? तो किन राज्यों में किया जाता है आपका पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और मैदानी, पश्चिम बंगाल के मैदानी भागों में सामान्य तौर पर किया जाता है। देखिए, जब भारत की बात आती है तो पंजाब जो मुख्य जो खाद्यान्न फसलें सामान्य तौर पर पंजाब में देखने को मिलती हैं, क्योंकि वहाँ पर पानी की बहुतायत मात्रा में उपलब्धि होती है। दूसरा, जब राजस्थान के बारे में बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा फसलों के बारे में जब कोई आंसर नहीं आ रहा हो तो गंगानगर हनुमानगढ़ साइड में आप क्लिक कर दीजिए, वो आपका सबसे बेस्ट आंसर होगा इन केस अगर आपको आंसर नहीं आ रहा हो तो। ठीक है, तो इस चीज़ का, क्योंकि मैक्सिमम का आंसर क्या है, गंगानगर है। तो चलिए यहाँ पे बात हम कर रहे थे भारत के बारे में, तो भारत में पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल के जो मैदानी भाग है उसमें दलहनी फसलों का सर्वाधिक उत्पादन होता है उत्तरी भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किन जिलों में दलहनी फसलों का उत्पादन किया जाता है? किन जिलों में किया जाता है? तो देखिए गंगानगर तो है ही, गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर के जो नहरी सिंचाई क्षेत्र हैं उनमें भी ये इनका दलहनी फसलों का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में चने की फसल के बाद सर्वाधिक उत्पादित दलहनी फसलें कौन सी हैं? भारत में जो चने की फसल है वो आपको पता है वो 1/3 फसल जो दलहनी है वो चने की ही होती है। फिर उसके बाद जो सर्वाधिक दूसरी जो फसल सबसे ज़्यादा बोई जाती है वो कौन सी है? अरहर की फसल है। और अरहर की फसल ज्वार, बाजरा और राई के साथ बोई जाती है। कब बोई जाती है ये? ज्वार, बाजरा और राई के साथ बोई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में अरहर की फसल का सर्वाधिक उत्पादन किन राज्यों में होता है? भारत में जो अरहर की फसल है उसका सर्वाधिक उत्पादन किन राज्यों में होता है? तो अरहर की फसल आपकी महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा होती है, प्रथम स्थान पे आता है। उत्तर प्रदेश में दूसरा सबसे ज़्यादा होता है, कर्नाटक तृतीय स्थान पे आता है और बिहार, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश में भी अरहर की फसल की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में उड़द व मूंग को ज्वार, बाजरा, कपास के साथ किस भाग में बोया जाता है? भारत में जो उड़द है आपकी, उड़द और मूंग, उसको ज्वार, बाजरा और कपास के साथ बोया जाता है। तो भारत के किस भाग में बोया जाता है? तो जो भारत का प्रायद्वीपीय भाग है यहाँ पर उड़द और मूंग को ज्वार, बाजरा और कपास के साथ बोया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मूंग के उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? मूंग के उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो कौन सा स्थान है? ये प्रथम स्थान पे आता है। राजस्थान के अंदर भारत में जो मूंग होती है वो राजस्थान में सर्वाधिक पैदावार राजस्थान के अंदर होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मूंग का उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? राजस्थान जो है उसमें मूंग का उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? तो अर्ध शुष्क क्षेत्र जो है उनमें इसका उत्पादन होता है और मरुस्थलीय भाग जो है जैसे जालौर, नागौर, जोधपुर और पाली, यहाँ पर क्या है, मूंग का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में उड़द का उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? राजस्थान में जो उड़द है वो आपका, उनका उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? तो ये आपके हाड़ौती में कोटा है, बूंदी, भीलवाड़ा क्षेत्र में होता है तथा मेवाड़ में चित्तौड़, उदयपुर, भीलवाड़ा और दक्षिण राजस्थान में बांसवाड़ा में इसका उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मसूर उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? राजस्थान में जो मसूर है उसका उत्पादन किन जिलों में किया जाता है? तो पूर्वी राजस्थान में अलवर, भरतपुर और धौलपुर के अंदर ही होता है और रबी की फसल के साथ इसका उत्पादन किया जाता है, यानी पैदावार की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की प्रमुख व्यावसायिक फसलें कौन सी हैं? भारत की जो प्रमुख व्यावसायिक फसलें हैं जिनको हम मुद्रादायिनी फसलें भी कहते हैं वो कौन सी हैं? तो ये आपकी गन्ना, कपास, तिलहन, जूट और तंबाकू, ये मुख्य व्यावसायिक फसलें हैं। गन्ना, कपास, तिलहन, जूट और तंबाकू। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक बोई जाने वाली मुद्रादायिनी फसल कौन सी है? भारत में सर्वाधिक बोई जाने वाली मुद्रादायिनी फसल कौन सी है, यानी व्यावसायिक फसल कौन सी है? तो आपकी गन्ना है। गन्ना आपकी शुगर मिल में यूज होती है, अल्कोहल बनाने में भी यूज की जाती है इसको, है ना। तो इस तरह गन्ना जो है वो आपकी सर्वाधिक बोई जाने वाली जो व्यावसायिक फसल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गन्ना भारतीय मूल का पौधा है जो किस वनस्पति का वंशज माना जाता है? देखिए गन्ना जो है भारतीय मूल का पौधा है, ये हम जानते हैं। तो ये किस वनस्पति का वंशज माना जाता है? हम जानते हैं कि गन्ना जो है बांस का वंशज माना जाता है। बांस की जो वनस्पति है उसका वंशज माना जाता है गन्ना को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गन्ना उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? गन्ना उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का यहाँ पे प्रथम स्थान है। विश्व का जो 50% गन्ना है वो केवल भारत में होता है। भारत के अंदर विश्व का 50% गन्ना केवल भारत में ही होता है, इसलिए विश्व में प्रथम स्थान पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गन्ना उत्पादन हेतु अनुकूल परिस्थितियां हैं। गन्ना उत्पादन हेतु अनुकूल परिस्थितियां हैं। भारत में कौन सी परिस्थितियों में होता है ये? उष्णकटिबंधीय भागों में होता है। एक तो ये 15 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर इसको चाहिए होता है। 100 से 200 सेंटीमीटर का वर्षा क्षेत्र इसके लिए उपयुक्त होते हैं। और नदी घाटी क्षेत्र की जो नमी युक्त मिट्टी है, जो चिकनी और दोमट और कछारी मिट्टी है, वो इसके लिए सर्वाधिक अनुकूल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गन्ने की पैदावार क्षेत्र की दृष्टि से उत्तरी भारत अग्रणी है। गन्ने की जो पैदा होती है उसमें जब क्षेत्र की बात की जाए तो कितने क्षेत्र में बोया जाता है, तो गन्ना उत्तरी भारत में ज़्यादा क्षेत्र में बोया जाता है, लेकिन पैदावार दक्षिण भारत में होती है। पैदावार जो होती है, टोटल पैदावार जो होती है वो दक्षिण भारत में ज़्यादा होती है, जबकि क्षेत्र की दृष्टि से देखा जाए तो उत्तरी भारत में ज़्यादा क्षेत्रफल में बोया जाता है और पैदावार दक्षिण भारत में होती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि दक्षिणी भारत का आर्द्र जलवायु होती है, तो आर्द्र जलवायु के कारण गन्ने का जो रस होता है वो ज़्यादा होता है और इसी वजह से यहाँ की पैदावार अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में मुख्यतः किन राज्यों में गन्ना उत्पादन किया जाता है? भारत में जो मुख्यतः कौन कौन से राज्य ऐसे हैं जिनमें गन्ने का उत्पादन किया जाता है? तो भारत में उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और गुजरात ये ऐसे राज्य हैं जहां पर गन्ना का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मुख्यतः किन जिलों में गन्ना उत्पादन किया जाता है? राजस्थान जो है उसमें किन जिलों में गन्ने का उत्पादन किया जाता है? तो आपका जो उदयपुर, गंगानगर, भीलवाड़ा, चित्तौड़ और बूंदी, ये ऐसी जिले हैं जहां पर सर्वाधिक गन्ने का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गन्ना की फसल का उपयोग कच्चे माल के तौर पर मुख्यतः किन उद्योगों में किया जाता है? गन्ना की जो फसल है उपयोग कच्चे माल के तौर पर किन उद्योगों में किया जाता है? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं, गन्ना गुड़ बनाने के काम आता है, चीनी बनाने के काम आता है, अल्कोहल बनाने के काम आता है। तो इसी प्रकार के उद्योगों में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सूती वस्त्र उद्योग का विवरण किन प्राचीन ग्रंथों में मिलता है? भारत में जो सूती वस्त्र उद्योग था, जिसके बारे में ऐसा माना जाता है कि भारत में सूती वस्त्र उद्योग का जो व्यापार है वो बहुत पुराना है, बहुत समय से जानकारी है इसकी। तो इस प्रकार का किस ग्रंथ में विवरण मिलता है? तो ये ग्रंथ है मनुस्मृति और ऋग्वेद। मनुस्मृति और ऋग्वेद के अंदर सूती वस्त्र उद्योग का विवरण पहले से ही मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की कुल कृषि भूमि में कितना प्रतिशत हिस्सा कपास की फसलों का है? भारत की कुल कृषि भूमि में कितना प्रतिशत हिस्सा कपास की फसलों का है? तो भारत की जो कुल कृषि भूमि है उसमें 6.7% भाग में केवल कपास बोया जाता है। 6.7% कृषि भूमि में केवल कपास बोया जाता है। और कपास आपको पता है, कपास सामान्य तौर पर 3 प्रकार का होता है, है ना, और उनके रेशों के आधार पर देखा जाता है। कहीं लंबे रेशे होते हैं, कुछ मध्यम रेशे होते हैं और कुछ छोटे रेशे की कपास होती है। चलिए नेक्स्ट देखिए, किस प्रकार की परिस्थितियां कपास की फसल के लिए उपयुक्त होती हैं? किस प्रकार की जो परिस्थितियां हैं कपास की फसल के लिए उपयुक्त होती हैं? तो आपकी खरीफ का समय जो होता है वो इसके लिए भारत में उपयुक्त माना जाता है। तापमान 20 से 35 सेंटीग्रेड होता है। वर्षा जो है 80 से 150 सेंटीमीटर के बीच होना इसके लिए उपयुक्त होता है। गहरी और काली मिट्टी गन्ना की फसल के लिए अच्छा मानी जाती है और चूने व पोटाश की मात्रा वाली जो भूमि होती है वो ज़्यादा इसके लिए उपयुक्त मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लंबे व महीन रेशे वाली। देखिए जब कपास की बात कर रहे हैं तो मैंने आपको बताया था 3 प्रकार की कपास है आपकी, लंबे रेशे वाली, मध्यम रेशे वाली और छोटे रेशे वाली। तो जब लंबे और महीन रेशे वाली कपास के बारे में बात करते हैं तो ये हमारे भारत की कुल कपास का 50% उत्पादन करता है। तो ये एक्चुअल में किस देश का मूल पौधा है? ये भारत मूल का पौधा नहीं है। जो कपास का जो लंबा और महीन रेशे वाली जो कपास सर्वाधिक हमारे भारत में बोई जाती है, लगभग 50% इसका उत्पादन होता है। टोटल कपास का 50% भाग मात्र लंबे और महीन रेशे वाली कपास होती है। ठीक है, तो ये भारतीय मूल का पौधा ना होकर किस देश का मूल पौधा है? तो ये है आपका अमेरिका का पौधा, इसलिए इसको अमेरिकन कपास भी बोलते हैं। भारत में पंजाब, हरियाणा और राजस्थान में इसका सर्वाधिक उत्पादन होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अमेरिकन मूल के लंबे व महीन रेशे वाली कपास को क्षेत्रीय तौर पर किस नाम से जाना जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अमेरिकन जो मूल की जो लंबे और महीन रेशे वाली जो कपास होती है उसको क्षेत्रीय तौर पर किसी और नाम से भी जाना जाता है। तो वो क्या नाम है? वो है नरमा। इसको नरमा के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मध्यम रेशे वाली कपास का उत्पादन भारत में कुल कपास उत्पादन का कितना प्रतिशत है? मध्यम रेशे वाली जो कपास है, देखिए लंबे रेशे वाली का 50% है, तो बाकी बचे 50%, तो उसमें से मध्यम रेशे वाली कपास का उत्पादन कितना प्रतिशत होता है? तो ये आपका 40% होता है। 50% लंबे वाली होती है, मध्यम रेशे वाली 40% होती है, तो बची छोटे रेशे वाली वो 10% होगी। तो ठीक है, अब मध्यम रेशे वाली कहाँ कहाँ होती है? तो गुजरात, महाराष्ट्र, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु में मध्यम रेशे वाली कपास होती है। भारत में कुल कपास का ये 40% हिस्सा उत्पादन बताती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छोटे रेशे वाली कपास का भारत के कुल कपास उत्पादन का कितना प्रतिशत है? ये हमने बात करी थी। छोटे रेशे वाली 10% कपास जो होती है भारत के अंदर होती है, लगभग सभी राज्यों में बहुत कम मात्रा में बोई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश में कपास उत्पादन की दृष्टि से भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? सर्वाधिक जो कपास होता है वो किस राज्य में होता है? तो वो आपका गुजरात के अंदर होता है। महाराष्ट्र द्वितीय स्थान पे आता है और आंध्र प्रदेश तृतीय स्थान पे इसमें आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कपास की मांग अधिक होने के कारण किन देशों से आयात किया जाता है? कपास जो है उसकी मांग बहुत ज़्यादा होती है और हमारे यहाँ पर उतना उत्पादन नहीं होता, उतनी पैदावार कपास की नहीं होती है। तो जिन देशों से आयात किया जाता है वो देश कौन से हैं? तो आपका अमेरिका, सूडान, केन्या और मिस्र जो है, इसको केन्या को केन्या भी बोलते हैं बहुत सारी जगह पे, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। अमेरिका, सूडान और केन्या और मिस्र ये देश हैं जहां पर कपास की मांग, कपास हमारी आयात की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में कपास उत्पादन किन जिलों में मुख्यतः किया जाता है? राजस्थान में जो कपास का उत्पादन है वो किन जिलों में मुख्यतः किया जाता है? तो ये आपका गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, कोटा, बूंदी और झालावाड़ में इसका उत्पादन किया जाता है। राजस्थान में कपास का जो उत्पादन है वो किन जिलों में मुख्यतः किया जाता है? गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर, कोटा, बूंदी और झालावाड़ में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में विश्व का कितना प्रतिशत तिलहन उत्पादन होता है? भारत में विश्व का कितना प्रतिशत तिलहन उत्पादन होता है? तो भारत में जो विश्व का कितना प्रतिशत है, ये मात्र 10% है और टोटल विश्व का 10% जो तिलहन है वो भारत में उत्पादित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में तिलहन की मुख्य फसलें कौन सी हैं? भारत में जो तिलहन है उसकी मुख्य फसलें कौन सी हैं? तो भारत में जो मूंगफली, सरसों, तिल, सूरजमुखी, अलसी, अरंडी, सोयाबीन, ये सभी कैसी हैं? ये तिलहन फसलें हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा क्या है? सरसों और मूंगफली होती है। सरसों और मूंगफली टोटल जो तिलहनी फसलें हैं उसका 80% केवल सरसों और मूंगफली का होता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मूंगफली किस देश की मूल फसल है? देखिए मूंगफली भी हमारे देश की मूल फसल नहीं है। तो मूंगफली किस देश की मूल फसल है, कहाँ से ये आई है? ये आपके ब्राजील से है। ब्राजील से आपकी मूंगफली आई है। ब्राजील का मूंगफली जो है वो ब्राजील का मूल पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में विश्व का कितना प्रतिशत मूंगफली उत्पादन होता है? भारत में विश्व का कितना प्रतिशत मूंगफली उत्पादन होता है? तो ये आपका 30% मूंगफली उत्पादन केवल भारत में होता है और भारत की कुल जो तिलहन फसल है उसका 45% भाग केवल मूंगफली से होता है। भारत की जो कुल तिलहन फसलें हैं उसका 45% भाग केवल मूंगफली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में मूंगफली उत्पादन वर्ष में कब किया जाता है? भारत में मूंगफली का उत्पादन वर्ष में कब किया जाता है? कब किया जाता है? तो ये जो खरीफ का जो मौसम माना जाता है उसमें सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में मूंगफली का उत्पादन किन राज्यों में मुख्यतः किया जाता है? कहाँ कहाँ पर किया जाता है भारत में मूंगफली का उत्पादन? तो ये आपका गुजरात में सबसे ज्यादा होता है, प्रथम स्थान पे आता है। आंध्र प्रदेश द्वितीय स्थान पे आता है। इस तरह जो तमिलनाडु है वो तृतीय स्थान यानी तीसरी सबसे ज्यादा मूंगफली उत्पादन तमिलनाडु में होती है। महाराष्ट्र चौथे नंबर पे आता है और कर्नाटक में भी इसका उत्पादन अच्छी खासी मात्रा में होता है। तो इस तरीके से भारत में गुजरात, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और कर्नाटक में सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किन जिलों में मूंगफली का उत्पादन किया जाता है? राजस्थान के किन जिलों में मूंगफली का उत्पादन किया जाता है? तो राजस्थान में चित्तौड़, सवाई माधोपुर, भीलवाड़ा, जयपुर, गंगानगर, बीकानेर, हनुमानगढ़ और राजस्थान का जो नहरी सिंचाई क्षेत्र है इन सभी में क्या है, मूंगफली का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व का कितना प्रतिशत सरसों का उत्पादन भारत में किया जाता है? विश्व का कितना प्रतिशत सरसों का उत्पादन भारत में किया जाता है? तो 70% जो भाग है सरसों का उत्पादन वो केवल भारत में होता है और भारत में कुल तिलहन फसलों का 35% भाग केवल सरसों से प्राप्त होता है। 70% विश्व का टोटल कितना है? विश्व का टोटल 70% जो सरसों होती है वो भारत में पैदा होती है और भारत में जो कुल तिलहन फसलों का 35% ये एकमात्र सरसों है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वाधिक सरसों उत्पादन किस राज्य में होता है? भारत में सर्वाधिक सरसों उत्पादन किस राज्य में होता है? तो इसके बारे में आप निश्चित रूप से जानते हैं, राजस्थान हमारा है जहां पर भारत में सर्वाधिक सरसों उत्पादन होता है। भारत का जो टोटल सरसों होती है उसका 41% केवल राजस्थान से प्राप्त होता है। भारत में जो टोटल सरसों उत्पादन है उसका 41% भाग केवल राजस्थान से मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में राजस्थान के अतिरिक्त किन राज्यों में सरसों का उत्पादन सर्वाधिक है? भारत में जब राजस्थान के अतिरिक्त बात करें तो किन राज्यों में सरसों का उत्पादन सर्वाधिक है? तो द्वितीय स्थान पर उत्तर प्रदेश आता है, जिसमें सर्वाधिक दूसरा सबसे ज्यादा सरसों पैदा होती है। मध्य प्रदेश तृतीय स्थान पर, गुजरात चौथे स्थान पर आता है और पंजाब और हरियाणा में भी काफी अच्छी मात्रा में सरसों की पैदावार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के किन जिलों में सरसों का उत्पादन मुख्यतः किया जाता है? राजस्थान के किन जिलों में सरसों का उत्पादन मुख्यतः किया जाता है? तो राजस्थान में अलवर, भरतपुर, हनुमानगढ़, गंगानगर, सवाई माधोपुर, भीलवाड़ा, जयपुर, बीकानेर, राजस्थान की नहर सिंचाई क्षेत्रों में सर्वाधिक सरसों का उत्पादन किया जाता है। अलवर, भरतपुर, हनुमानगढ़, गंगानगर, सवाई माधोपुर, भीलवाड़ा, जयपुर, बीकानेर व राजस्थान की नहरी सिंचाई क्षेत्रों में इसका उत्पादन सर्वाधिक किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरंडी का उपयोग किन कार्य हेतु मुख्यतः किया जाता है? अरंडी जो होती है उस फसल का उपयोग किन कार्य हेतु मुख्यतः किया जाता है? तो यह आपका स्नेहक यानी लुब्रिकेंट, जो चिकनाई के लिए हम डालते हैं ऑयल टाइप की चीजें, जो क्या स्नेहक कहलाती हैं, लुब्रिकेंट कहलाती हैं, वो उसके लिए यूज किया जाता है। साबुन बनाने में अरंडी के तेल का यूज किया जाता है और चमड़ा शोधन में भी अरंडी का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरंडी का उत्पादन भारत के किन राज्यों में सर्वाधिक होता है? अरंडी का जो उत्पादन है भारत में सर्वाधिक किन राज्यों में है? तो ये आपके गुजरात में 65% अरंडी होती है और राजस्थान में जो टोटल भारत का 25% अरंडी की फसल है वो राजस्थान से प्राप्त होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन भारत के किन राज्यों में होता है? सोयाबीन का जो सर्वाधिक उत्पादन भारत के किन राज्यों में होता है? तो ये आपका मध्य प्रदेश में 70% भाग जो होता है वो सोयाबीन का होता है। मतलब टोटल भारत में जो सोयाबीन की फसल उसके 70% केवल मध्य प्रदेश से मिलता है, 20% महाराष्ट्र से और 10% राजस्थान में भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कितनी प्रतिशत जनसंख्या प्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर है? भारत में देखिए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष ये काफी इंपॉर्टेंट वर्ड हैं, तो इन चीजों को आपको समझना चाहिए। भारत में कितने प्रतिशत जनसंख्या प्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर है? तो आपकी कितनी प्रतिशत है? 55.6% जो जनसंख्या है वो प्रत्यक्ष रूप से कृषि पर निर्भर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृषि द्वारा भारत में 1951 में 1993-94 की कीमतों पर आधारित है ये कुल जीडीपी का कितना प्रतिशत योगदान था? देखिए ये जो वैल्यू है ये काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, 1993-94 की जो कीमतें हैं उसमें 1951 में कुल जीडीपी का कितना प्रतिशत योगदान था? तो ये आपका 55.11% योगदान था कृषि का। ठीक है, भारत की जो टोटल जीडीपी है उसको 1951 में 55.11% योगदान था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृषि द्वारा भारत में 1990 में 1993-94 की कीमतों पर आधारित कुल जीडीपी यानी सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी यानी सकल घरेलू उत्पाद, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का कितना प्रतिशत योगदान था? तो कृषि का कितना प्रतिशत योगदान था? आपका 44.26% योगदान था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी तरह कृषि द्वारा भारत में 2007-8 में 1999-2000 की कीमतों पर आधारित कुल जीडीपी का कितना प्रतिशत योगदान था? तो ये आपका 17.8% योगदान इस साल रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृषि द्वारा भारत में 2015-16 में, ये इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए, कृषि द्वारा भारत में 2015-16 में 2011-12 की कीमतों पर, याद रखिए 2011-12 की जो कीमत है उनके ऊपर आधारित कुल जीडीपी का कितना प्रतिशत कृषि से का योगदान था, कितना प्रतिशत था? तो ये आपका 15.35% था। तो आपने देखा कि कंसिस्टेंटली लगातार ये धीरे धीरे कम होता आ रहा है, है ना। जबकि भारत की जो जनसंख्या है वो लगभग लगभग 60% इसके ऊपर डिपेंडेंट है। तो ऐसी स्थिति में भारत कृषि प्रधान होकर भी वो कृषि से जब उपज नहीं ले पा रहा है, कृषि में अपने जीडीपी को आधारित नहीं कर पा रहा है, तो ये इसका एक नुकसान वाला फैक्टर है। इस चीज को खैर हम आगे डिस्कस करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का वैश्विक कृषि उत्पादों में निर्यात का कितना प्रतिशत योगदान है? भारत का वैश्विक कृषि उत्पादों में निर्यात का कितना प्रतिशत योगदान है? तो भारत का 2.07% मात्र जो टोटल निर्यात का जो है वैश्विक कृषि उत्पाद में मात्र 2.07% का ही योगदान है। और कृषि उत्पाद निर्यात की दृष्टि से, कृषि उत्पाद जो निर्यात किए जाते हैं हमारे देश से, उसकी दृष्टि से अगर देखा जाए तो विश्व का 10वां बड़ा देश ये कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में किन कृषि और संबंधित उत्पादों का निर्यात किया जाता है? भारत में जो कौन सी कृषि है या उनसे संबंधित उत्पाद हैं जिनका निर्यात सर्वाधिक किया जाता है? तो ये आपकी हैं चाय, चीनी, तिलहन, तंबाकू, मसाले और ताजे फल, बासमती चावल। ये सभी क्या हैं? ये सभी आपके वो उत्पाद हैं, वो कृषि उत्पाद हैं जिनका सामान्य तौर पर निर्यात किया जाता है। और भी हैं जैसे जूट, कपड़े, मुर्गी पालन से संबंधित जो प्रोडक्ट हैं उनका भी यहाँ पर निर्यात यानी एक्सपोर्ट किया जाता है। तो बच्चों इसी के साथ आपका होता है ये चैप्टर समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ कल ही, और बहुत जल्दी हम अपने सिलेबस को कर लेंगे कंप्लीट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.